नमस्कार, Darsh News में आप सभी दर्शकों का स्वागत है। मैं प्रीति दयाल आपके साथ। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शुक्रवार को भगवान बिरसा मुंडा की 150वीं जयंती पर आयोजित जनजातीय गौरव दिवस समारोह में हिस्सा लेने के लिए बिहार के jamui पहुंचे थे। इस दौरान उन्होंने 6,640 करोड़ रुपए की परियोजना का शिलान्यास भी किया। इसके साथ ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री जनजातीय आवास न्याय महाअभियान पीएम जनमन के तहत 11,000 घरों के गृह प्रवेश समारोह में भी भाग लिया। PM Modi के दौरे के बाद केंद्रीय मंत्री व लोजपा रामविलास के सुप्रीमो chirag paswan की प्रतिक्रिया सामने आ गई है। जी आप बता दें कि कहीं ना कहीं chirag paswan के लिए कल का दिन बेहद ही खास माना जा रहा था और जिस तरह से pm modi jamui पहुंचे थे तो ये भी chirag paswan के लिए बेहद ही खास लम्हा था। तो बता दें कि बिहार के jamui में केंद्रीय मंत्री chirag paswan ने एक बार फिर से pm modi की जमकर तारीफ की है। वजह यह है कि पीएम उनके 10 सालों तक रहे संसदीय क्षेत्र jamui पहुंचे थे। दरअसल न्यूज एजेंसी ANI से बातचीत के दौरान केंद्रीय मंत्री chirag paswan ने कहा कि पीएम 5 सालों में 3 बार jamui आ चुके हैं। इससे पहले यहां कोई प्रधानमंत्री नहीं आता था, जबकि jamui बिहार के पिछड़े जिलों में गिना जाता है। उन्होंने कहा कि मेरे लिए आज का दिन बहुत ही महत्वपूर्ण है। इतने शुभ दिन में पीएम एक बार फिर मेरे संसदीय क्षेत्र, जहां से 10 सालों तक मैंने प्रतिनिधित्व किया है, जिसका प्रतिनिधित्व आज अरुण भारती कर रहे हैं, वहां पीएम का आना हुआ। jamui बिहार के पिछड़ों जिलों में से एक माना जाता है। लंबे समय तक कोई प्रधानमंत्री jamui नहीं जाते थे। chirag paswan ने यह भी कहा कि महज 7 महीने में pm modi का यह दूसरा दौरा है। pm modi की तारीफ करते हुए chirag paswan ने कहा कि यह मोदी की गारंटी है जिससे लोगों का विश्वास बढ़ा है। खुद को मोदी का हनुमान कहने वाले chirag paswan ने बिरसा मुंडा की 150वीं जयंती के दिन को महत्वपूर्ण बताते हुए कहा कि पीएम कार्तिक पूर्णिमा गुरु पर्व के अवसर पर मेरे क्षेत्र में आए, ये मेरे लिए खुशी का लम्हा है। वहीं jamui में मंच से जनता को संबोधित करते हुए chirag paswan ने आरक्षण को लेकर बड़ा दावा किया। chirag paswan ने कहा कि जब तक चिराग जिंदा है आरक्षण को कोई खतरा नहीं है। chirag paswan ने अपने भाषण के दौरान यह भी कहा था कि लोग झूठा आरोप लगाते हैं कि केंद्र सरकार आएगी तो आरक्षण छिन जाएगा। उन्होंने कहा कि ना तो आरक्षण खतरे में है और ना ही संविधान। आज सिर्फ jamui ही नहीं बल्कि पूरे बिहार के लिए गर्व की बात है। इस बीच यह भी याद दिला दें कि शुक्रवार का दिन इसलिए भी केंद्रीय मंत्री chirag paswan के लिए खास रहा क्योंकि उन्हें अपने पिता और चाचा का पुराना कार्यालय मिल गया। जी हां, बता दें कि भतीजे chirag paswan को ये कार्यालय चाचा पशुपति पारस से लेकर दिया गया है, जो कुछ दिन पहले तक राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी का ऑफिस हुआ करता था। शुक्रवार को chirag paswan अपने पिता के इस पुरानी ऑफिस का निरीक्षण करने पहुंचे। उन्होंने नारियल फोड़कर अपने नए कार्यालय में प्रवेश किया। इस दौरान लोजपा रामविलास के कई कार्यकर्ता भी मौजूद रहे। तो फिलहाल के लिए इस खबर में इतना ही। अगर आपने अभी तक हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे जरूर सब्सक्राइब कर दें। इसके साथ ही अगर ये वीडियो Facebook के माध्यम से देख रहे हैं तो पेज को लाइक करना ना भूलें।